तो स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो हम लोग Class 9 Science का chapter number 8 force and laws of motion पढ़ रहे थे और इस वाले पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे inertia और mass. तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं inertia क्या, क्या होता है। तो inertia के बारे में जानने से पहले आप लोग फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन जो है पिछले पार्ट में जो बताया, तो न्यूटन का फर्स्ट लॉ, वो आप लोग उम्मीद करता हूँ आप पढ़ के आए होंगे या फिर नहीं देखा तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो उसमें ये बताया गया था फर्स्ट लॉ में कि कोई भी ऑब्जेक्ट है अगर वो अपने रेस्ट में है तो वो रेस्ट में रहना चाहेगा, अगर कोई ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो मोशन में रहना चाहेगा। तो इसी को inertia, लॉ ऑफ inertia भी कहते हैं। तो अपना स्टेट को चेंज करने का वो रेसिस्टेंस दिखाता है, कोई भी ऑब्जेक्ट हो, ठीक है। तो इसी को inertia कहते हैं। अगर कोई ऑब्जेक्ट जैसे एक बॉल है, वो अगर रेस्ट में एक टेबल पर रखा हुआ है तो वो वहीं पे रहेगा, रहना चाहेगा, वो अपना किसी भी हाल में वो अपना स्टेट चेंज नहीं करेगा, मतलब वो किसी भी हाल में वो मोशन में नहीं जाने वाला। उसी तरह से अगर एक बॉल है जो कि मोशन में है तो वो मोशन में ही रहना चाहेगा, वो रेस्ट में नहीं आना चाहेगा। तो इसी कंसेप्ट को पूरा को हम लोग inertia का कंसेप्ट कहते हैं, जिसको फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन भी कह सकते हैं, ठीक है। अब इसके बारे में और डिटेल में हम लोग जाएंगे, inertia को और डिटेल में हम लोग समझने वाले हैं। तो इसका डिफिनेशन पे भी आप लोग देख सकते हैं, if it is it at rest its tendency to remain at rest, मतलब कि अगर कोई ऑब्जेक्ट है वो अगर रेस्ट में है तो वो रेस्ट में रहना चाहेगा, और अगर if it is in moving it keeps in to moving, अगर वो मूव कर रहा है तो वो मूव करता करना ही चाहेगा। Do all body have the same inertia, क्या सभी बॉडी का जितना भी कोई भी ऑब्जेक्ट है सबका सेम inertia होता है कि डिफरेंट inertia होता है, ठीक है। तो इसका आंसर होता है नहीं, सबका अलग अलग inertia होगा, ठीक है। जैसे कि आपके सामने एक यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे एक सिंगल किताब है, ओके, और यहाँ पे आप पूरा देख सकते हैं ये पूरा एक बॉक्स है जिसमें किताबें भरी हुई है। तो आप एक इमेजिन कीजिए कि अगर आप इसको पुश करना है, ठीक है, तो एक किताब को पुश करने में जितना फोर्स लगेगा आपके द्वारा वो बहुत ज्यादा कम फोर्स होगा एज कंपेयर टू बॉक्स। आप किताब को बहुत आसानी से घसका सकते हैं, लेकिन आप अगर बॉक्स को घसकाना चाहें तो वो बहुत मुश्किल से घसकेगा, वो बहुत धीरे धीरे करेगा। आप एक बार में किताब को उठा सकते हैं, लेकिन आप वही बॉक्स को उठाना चाहें तो काफ़ी मेहनत आपको लगाना पड़ेगा। तो ऐसा होता है, ठीक है। और आगे एक दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। अगर आपके सामने दो एग्जाम्पल के लिए एक फुटबॉल रख दिया जाए, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे फिगर में फुटबॉल रख दिया और एक भारी सा स्टोन रख दिया जाए, सेम साइज का, ठीक है। आपको उसको किक करना है, तो आप एक फुटबॉल को किक कीजिएगा तो एक बार में चला जाएगा, काफी दूर भी जा सकता है। वही अगर आप स्टोन पे किक कीजिएगा तो हो सकता है कि स्टोन थोड़ा वो जाए और आपको पैर को भी हार्म पहुंचा दे, पैर में चोट भी लग सकती है।
तो यही होता है, सेम साइज है, देखने में तो सेम साइज लग रहा है, लेकिन दोनों का inertia यहाँ पे अलग है, ठीक है। कैसे अलग है और एक और एग्जाम्पल आप देखिए। मान लेते हैं कि आपको एक मॉल में गए, वहां पे एक कार्ट आपको दिखा, वो एक कार्ट को आप हल्का सा हाथ से पुश कर देते हैं या फिर काफी जोर से भी पुश कर देते हैं तो वो काफी दूर से निकल जाएगा। वही आपके सामने एक ट्रेन है, इसको आप कितना भी जोर से पुश करते रहिए जरा सा टच से मस नहीं होने वाला, ठीक है। तो यहाँ पे बत-, पता है ये हमको ये चल रहा है कि हर ऑब्जेक्ट का जो inertia है वो डिफरेंट डिफरेंट होगा, ठीक है। वो कैसे कैसे डिफरेंट होगा, तो इसको और डिटेल में समझने के लिए जितना हेवियर ऑब्जेक्ट होगा उसका ज्यादा inertia होगा यहाँ पे, ठीक है। और inertia का जो है वो mass से रिलेटेड हो गया यहाँ पे। तो inertia का क्या डिफिनेशन हम लोग यहाँ पे निकाल सकते हैं, तो inertia is a natural tendency of an object to resist a change, ठीक है। कोई भी चेंज है जो उसका, अगर ऑब्जेक्ट मोशन में है या फिर ऑब्जेक्ट, अ, स्टे, अ, मतलब रुका हुआ है, स्टॉप है, अपने पोजीशन पे स्थिर है, तो वो कितना ज्यादा मैसिव है उसको बताता है inertia. तो inertia हो गया कि उस ऑब्जेक्ट, पार्टिकुलर ऑब्जेक्ट की नेचुरल टेंडेंसी हो जाएगी कि वो कितना उस, अ, ऑब्जेक्ट मूव करने के लिए कितना रेसिस्टेंस दिखाता है। तो ये जो नेचुरल टेंडेंसी होती है किसी भी ऑब्जेक्ट में अपने स्टेट को चेंज करने के लिए, उसको हम लोग inertia कहेंगे, ठीक है। लेकिन mass का क्या डिफिनेशन हो जाएगा, but the mass of an object is measure of its inertia, ठीक है। तो जितना ज्यादा mass होगा किसी ऑब्जेक्ट में उसकी inertia उतनी ज्यादा होगी, जितना कम mass होगा उसकी inertia उतनी कम होगी। तो यही इसका मेन डिफरेंस हो जाता है। तो हेवियर ऑब्जेक्ट होगा तो जैसे कि हमने, मैंने अभी जो एग्जांपल बताया था ट्रेन और कार्ट वाला, तो ट्रेन का mass यहाँ पे बहुत ज्यादा हेवी है एज कंपेयर टू कार्ट। तो आपने हल्का सा भी थोड़ा तेज फोर्स भी अगर लगा दिया कार्ट पे तो बहुत तेज मूव कर जाएगा, और आप ट्रेन पे कितना भी फोर्स लगाते रहिए अपने हाथों से, ट्रेन टच से मस नहीं होने वाली। तो यहाँ पे ट्रेन मैसिव है, इसीलिए ये अपना स्टेट चेंज नहीं कर पा रहा है। और जो टेंडेंसी है इसको चेंज करने का उसको inertia कहेंगे, और जो ये जो मेजर है inertia का जो मेजर, मेजर हो गया उसको हम लोग mass कहेंगे। तो mass को यहाँ पे हम लोग भी डिफाइन कर सकते हैं। तो mass क्या, mass को डिफाइन करने के लिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, mass is a measure of its inertia, ठीक है। तो mass क्या है, उसी ऑब्जेक्ट का जो inertia है उसका मेजर करने का तरीका हो गया, ठीक है। तो ये मेन डिफरेंस हो जाता है inertia और mass में। उसी तरह से बाकी सारे जो एग्जाम्पल मैंने जो दिए फुटबॉल वाला और ये, अ, अ, स्टोन वाला, तो इसमें भी है फुटबॉल का mass बहुत कम है, स्टोन का mass बहुत ज्यादा है। तो नेचुरल टेंडेंसी हो गई यहाँ पे कि जिसका ज्यादा mass होगा उसकी inertia उतनी ज्यादा हो जाएगी, इसलिए स्टोन से आपको चोट लग गई और, अ, फुटबॉल में आप आराम से उसको किक कर सकते हैं। तो ये होता है दोनों का बीच का difference. Thank you very much. Video आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।